Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं New Zealand women versus Bangladesh women world cup match जो कि खेला जाएगा यूनिवर्सिटी ओवल डुनेडिन में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। बात करते हैं पिच की। सो ये यूनिवर्सिटी ओवल में मैच खेला जाने वाला है। यहाँ पर ऑलरेडी इस वर्ल्ड कप का एक मैच हो चुका है। एक न्यूट्रल विकेट हमें देखने को यहाँ पर यूजुअली मिलता है और स्टार्टिंग में स्विंग बॉलिंग थोड़ी बहुत स्विंग सीम मूवमेंट जो है वो देखने को मिलती है। जो यहाँ पर एक मैच हुआ था वो बांग्लादेश का ही हुआ था साउथ अफ्रीका से, जिस मैच में बांग्लादेश जो है बत्तीस रन से हार गई थी। साउथ अफ्रीका ने दो सौ सात रन बनाए थे और बांग्लादेश ने एक सौ पिचहत्तर। लेकिन देखने वाली ये बात थी कि बीस के बीस विकेट गिरे थे इस मैच में। सो ये न्यूट्रल विकेट इस मैच में भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको न्यूजीलैंड अगर पहले बैटिंग करती है तो मुझे लगता है ढाई सौ रन तक का स्कोर देखने को ईजिली मिलना चाहिए। लेकिन अगर बांग्लादेश बैटिंग करती है तो स्कोर जो है वो थोड़ा डाउन हो सकता है। सो जो लोग नए हैं वो हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को subscribe करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। बात करते हैं दोनों टीम्स की। तो यहाँ पर न्यूजीलैंड की बात कर लेते हैं। सो न्यूजीलैंड में आ, मुझे लगता है कोई खास चेंज नहीं होने वाला। एक चेंज जो टीम कर सकती है वो है जोनस की जगह यहाँ पर मैके या फिर आ, हेली जेनसन आ, को खिलाया जा सकता है। अदरवाइज सेम टीम के साथ जो है टीम उतरना चाहेगी। बात करते हैं बांग्लादेश की team. So last match even though दोनों टीम दोनों टीम ये हार कर आ रही है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कोई खास चेंज यहाँ पर नहीं होने वाला है। सेम पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के साथ आ, जाना चाहिए लास्ट मैच की तरह। सो, अगर आप Fan2play पर नहीं खेलते हैं सो यहाँ पर मैं बता दूं लीडर बोर्ड चल रहा है वुमेन्स का, और जिस तरीके के यहाँ पे मैचेस हैं, सुबह अर्ली मॉर्निंग मैचेस हैं, बहुत कम लोग इसमें पार्टिसिपेट करने वाले हैं। सो अगर आप रेगुलर ग्रैंड लीग खेलते हो Fan2play पे सो आप ईजिली लीडर बोर्ड में आराम से टॉप रैंक ला सकते हो। तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और इसमें Fortune जो है इसका रेफर कोड है F O R T U N E, उसके थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं न्यूजीलैंड वुमेन की। सो सोफी डिवाइन ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी सूजी बेट के साथ। So Sophie Devine captain vice captain की स्मॉल लीग में बेस्ट चॉइस रहेगी। सो कैप्टन काफी लोग इन्हें कैप्टन करेंगे, आप भी इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। लास्ट मैच में एक सौ आठ रन की पारी खेली थी और छह ओवर कराए थे जिसमें विकेट नहीं मिला था। और ये इसी तरीके के खिलाड़ी हैं, जब खेलती हैं काफी लंबी इनिंग खेल जाती हैं, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की काफी अच्छी चॉइस बनती है। सूजी बेट की बात करें, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, लास्ट मैच में अनलकी तरीके से रन आउट हो गई थी तीन रन पर ही, लेकिन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है और ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं और स्मॉल लीग में भी आपकी टीम में होनी चाहिए। टीम की जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी एक और है वो है एमिलिया कर, जो अपने कोटा के दस ओवर भी करती हैं प्लस वन डाउन बैटिंग करती हैं। सो सोफी डिवाइन और एमिलिया कर ही मैक्सिमम लोगों की कैप्टन वाइस कैप्टन होने वाली है इस मैच में और बेस्ट ऑप्शन भी यही रहने वाली है।
एमी सैथरवेट की बात करें, लास्ट मैच में इकतीस रन बनाए थे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जरूरत आने पर बॉलिंग भी करती है। सो इनका टॉप ऑर्डर जो है ना, टॉप फोर बहुत अच्छा है। सो लेकिन एमी सैथरवेट लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं करी थी और जरूरत आने पर ही बॉलिंग करेगी, ठीक है। सो आप अगर सेकंड इनिंग, मतलब न्यूजीलैंड की सेकंड इनिंग है, चेस कर रहे हैं, सो उस केस में अगर आप रिस्क लेना चाहो तो सैथरवेट को ड्रॉप कर सकते हो और उनकी जगह किसी और न्यूजीलैंड के प्लेयर को प्रेफरेंस दे सकते हो, लेकिन फर्स्ट इनिंग में तो काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। मैडी ग्रीन की बात करें, लास्ट मैच में नौ रन ही बनाए थे, मिडिल ऑर्डर में खेलेगी, रिसेंट फॉर्म इनका अच्छा है, लेकिन ग्रैंड लीग में ही ज्यादा रिकमेंड करूंगा क्योंकि काफी नीचे बैटिंग ये करती हैं। इनसे ऊपर लास्ट मैच में भी तहुहू को प्रमोट कर दिया गया था। बात करते हैं हॉलीडे की, लास्ट मैच में तीन रन ही बनाए हैं, जरूरत आने पर बॉलिंग कर सकती है, लेकिन काफी नीचे बैटिंग करती है, प्लेयर अच्छी है, लेकिन ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में काफी रिस्की हो जाती हैं। केटी मार्टिन की बात करें, लास्ट मैच में अच्छी पारी खेल के आ रही है, चवालीस रन की पारी, प्लस आपको विकेट कीपिंग के अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकती हैं। सो एक अच्छी पिक जरूर रहेगी, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट करते हुए चेजिंग के टाइम पे आप चाहो तो बांग्लादेश की विकेट कीपर को प्रेफरेंस दे सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की अब बात कर लेते हैं। सो ली तहुहू काफी इंपॉर्टेंट है, लास्ट मैच में भी तीन विकेट निकाले थे और बैटिंग से भी प्रमोशन इनको मिल गया था। सो आपको एक अच्छी ऑलराउंडर मिलती है, आप स्मॉल लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं या ग्रैंड लीग में तो जरूर कर लेना है। जेस्कर की बात करें, लास्ट मैच में एंड में आके पच्चीस रन भी बनाए थे और दो विकेट भी लिए हैं, एक इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है तहुहू और जेस्कर का। अगर टीम पहले बॉलिंग करती है तो आप ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन का भी कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हैं। हैना रोव की बात करें, इनका अगर रिकॉर्ड लास्ट मैच में भी एक विकेट निकाला था और ओवरऑल भी देखा जाए तो पैंतीस मैच में पैंतीस विकेट हैं, सो मोस्टली हर मैच में एक विकेट निकाल ही लेती हैं और बांग्लादेश के अगेंस्ट विकेट्स निकाल सकती हैं। तो यहाँ पर एक अच्छी चॉइस और एक डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर जाएंगे क्योंकि काफी कम लोग इन्हें ट्राई करने वाले हैं। फ्रेंड जोनस की बात करें तो लास्ट मैच खेली थी, आ, कोई विकेट नहीं मिला, छह ओवर इन्होंने करे थे। सो, अगर अब अगर आप ग्रैंड लीग में क्या कर सकते हो, अगर बांग्लादेश की पहले बैटिंग आती है ना, उस केस में आप फ्रेंच जोनस को ट्राई कर सकते हो। सेकंड इनिंग में थोड़ा सा रिस्की बन जाएगा क्योंकि और भी काफी अच्छे ऑप्शंस हैं, बट ग्रैंड लीग के लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन सकती है। इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो डिवाइन है, सूजी बेट है, एमिलिया कर है, सेथरवेट है, यहाँ पर तहुहू और जेस्कर जो है इस टीम की इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं बांग्लादेश वुमेन की, सो यहाँ पर सुल्ताना ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी, प्लस ये विकेट कीपिंग भी कर रही हैं। इनके पास जो इनके आ, कैप्टन है निगर सुल्ताना, वो भी विकेट कीपिंग करती हैं, लेकिन अभी तक जो है शमीना सुल्ताना विकेट कीपिंग कर रही है, प्लस ओपन कर रही हैं। सो इवन दो अगर बैट्समैन देखा जाए, सो बैटर जो देखा जाए वो यहाँ पर निगर सुल्ताना बैटर है, लेकिन वो फोर्थ डाउन फिफ्थ डाउन तक खेलेंगी और यहाँ पर सुल्ताना जो है ओपन प्लस विकेट कीपिंग कर रही है। सो एक एडवांटेज जरूर रहेगा और आपके लिए एक डिसेंट पिक बन जाती है। बात करते हैं शर्मीन अख्तर की, लास्ट मैच में चौंतीस रन बनाए थे। प्रैक्टिस मैच में भी अच्छे टच में नजर आई है। सो एक आप अगर आप बैट्समैन को बैटर को ट्राई करना चाहते हो सो यहाँ पर शर्मीन अख्तर जो है एक अच्छी पिक रहेगी। इस टीम की अगर देखा जाए कि सबसे अच्छी बैटर कौन है, सो फरगना हक जो है इन्हें काफ़ी एक्सपीरियंस है। लास्ट मैच में रन आउट हो गई थी आठ रन पे और काफ़ी कम लोग इन्हें ट्राई कर रहे हैं। सो एक अच्छी पिक आपके लिए ज़रूर बन जाती है, आप इन्हें स्मॉल लीग में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। मुर्शिदा खातून की बात करें, लास्ट मैच में जीरो किए थे, वार्म अप मैच में भी कोई खास फॉर्म में नजर नहीं आ रही है। सो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, प्लेयर ठीक है बट रिसेंट फॉर्म ज़्यादा अच्छा नहीं है। अब बात करते हैं इनके मेन प्लेयर्स की, क्योंकि यहाँ पर बांग्लादेश की बात करें ना, इनके पास बॉलर्स अच्छे हैं और काफ़ी बॉलर्स ऐसे हैं जो ओवर भी करते हैं, प्लस आपको और अच्छी खासी बैटिंग भी करके दे देते हैं इनके बैट्समैन जितनी। सो रुमाना अहमद इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, लास्ट मैच में 21 रन बनाए थे, एक विकेट लिए थे, तीन कैच पकड़ लिए थे, रन आउट कर लिए थे, तो हर तरीके से कॉन्ट्रीब्यूशन दे दिया था। सो एक अच्छी पिक आपके लिए रहेंगी। यहाँ पर इन काफ़ी अच्छी बैट्समैन है, टीम की सीनियर खिलाड़ी हैं और इनकी बता दूँ ये आपको ना बैट, बैटिंग ऑलराउंडर ज़्यादा है as compare to bowling allrounder. So ये इनके ओवर दस ओवर तो शायद पूरे ना करें, लेकिन ये छः सात आठ ओवर इतने ओवर यूजुअली करती हैं, ठीक है। और फर्स्ट फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट बन जाती हैं क्योंकि बैटिंग भी अच्छी खासी ये कर लेती हैं। निगर सुल्ताना की बात करें, टीम की कैप्टन है और एक अच्छी बैटर भी है, लेकिन यहाँ पर अगर दो विकेट कीपर ऑलरेडी मौजूद है, सो जो शमीना सुल्ताना है उनके पास जो है ओपन प्लस विकेट कीपिंग का एडवांटेज है। सो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। निगर सुल्ताना बुरी पिक नहीं है क्योंकि बैटिंग इनकी आ ही जाती है और एक अच्छी बैटर है। सो एक डिफरेंशियल प्लेयर अगर आप ट्राई कर रहे हो, स्पेशली मिनी ग्रैंड लीग में, आप इन्हें अपनी टीम में जरूर ट्राई कर सकते हो। सलमा खातून की बात करें, सो ये बॉलिंग ऑलराउंडर है, बैटिंग रिसेंट फॉर्म ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन लास्ट मैच में एक विकेट निकाला, बॉलर अच्छी हैं ये, सो आप इनको अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर अगर पहले बांग्लादेश देखो, यहाँ पर क्योंकि ना ऑलराउंडर सेक्शन में काफ़ी ज़्यादा प्लेयर्स अवेलेबल हैं इस मैच में और आप सारे नहीं ले पाओगे। सो ऐसे रुमाना अहमद और सलमा खातून और रितु मोनी, इनमें से एक या दो ही प्लेयर आप ले पाओगे, ऑलराउंडर सेक्शन में सारी मौजूद हैं। सो रुमाना अहमद इंपॉर्टेंट रहेंगी अगर टीम पहले बैटिंग करती है, ताकि उनकी बैटिंग प्रॉपर आई जाएगी और सेकेंड इनिंग में कुछ ओवर वो कर जाएंगी। सलमा खातून इंपॉर्टेंट तब बन जाती है अगर टीम पहले बॉलिंग करती है, क्योंकि सलमा खातून उस उस केस में अपने कोटा के पूरे ओवर करेंगी, ठीक है। यहाँ पर रितु मोनी है जिनका लास्ट मैच में भी दो विकेट निकाले थे और सत्ताईस रन भी बनाए हैं और इन्होंने वार्म अप मैच में भी दो मैच में पांच विकेट निकाले हैं और सो इनका रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है, आपके लिए अच्छी ऑलराउंडर है। सिलेक्शन बेहद कम होगा, इन्हें ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर dream 11 पर आप चार ही ऑलराउंडर ले पाओगे और यहाँ पर रितु मोनी को इस मैच में ऑलराउंडर कैटेगरी में रखा गया है, लेकिन एक अच्छी डिफरेंशियल पिक आपके लिए बन जाएंगी। आ, या बात करते हैं आलम की, लास्ट मैच में दो विकेट इन्होंने भी निकाले हैं, काफी अच्छी बॉलिंग करती है, तेज है, स्पीड है इनके पास। आ, सो अगर टीम पहले बॉलिंग करती है सो एक अच्छी पिक आपके लिए रहेगी। नाहिदा अख्तर की बात करें, सो लास्ट मैच में इतने विकेट्स नहीं निकाले थे और सो ग्रैंड लीग में मैं ज़्यादा रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में उतना नहीं, क्योंकि और भी इनके पास हमें क्या करना है, बांग्लादेश की तरफ से वो प्लेयर ज़्यादा लेने हैं जो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन दे सकें। जैसे आलम एंड में अच्छी खासी बैटिंग कर लेती हैं, यहाँ पर रितु मोनी काफ़ी अच्छी बैटिंग कर लेती हैं, रुमाना अहमद भी अच्छी बैटिंग कर लेती हैं और बॉलिंग कर लेती हैं। सो ऐसे प्लेयर पर ज़्यादा फोकस हमें रखना है। अगर आपने कुछ डिफरेंशियल ट्राई करना है सो आप फरीहा को अपनी टीम में ले सकते हैं। लास्ट मैच में तीन विकेट निकाल के आ रही हैं, ज़्यादा लोग इनको ट्राई नहीं करेंगे, लेकिन ये आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल बॉलर बन जाएंगी इस मैच में। अगर आप बांग्लादेश पहले बॉलिंग करते हैं और आप हल्का रिस्क लेना चाहते हैं तो आप फरीहा को अपनी टीम में जरूर ले सकते हैं। लास्ट मैच में भी विकेट्स निकाल कर आ रही हैं और वो भी अफ्रीका के अगेंस्ट, सो एक अच्छी बॉलर हैं। बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की। सो यहाँ पर हक और रुमाना अहमद, निगर सुल्ताना, सलमा खातून, रितु मोनी और यहाँ पर आलम जो है इनकी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। Small league captain vice captain की बात करें तो यहाँ पर डिवाइन और एमिलिया कर जो है यही आपको मैक्सिमम मेजोरिटी में यही आपको देखने को मिलेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन। यहाँ पर तहुहू को भी कर सकते हो और सूजी बेट्स भी एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाएगी। ग्रैंड लीग में सूजी बेट्स, क्योंकि स्मॉल लीग में उन्हें ज़्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे लास्ट मैच का स्कोर देखकर, लेकिन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, बड़ी इनिंग्स खेल सकती हैं। तो ग्रैंड लीग में भी आप उनको ट्राई कर सकते हो, जेस कर को आप ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग में। और यहाँ पर रितु मोनी अगर कुछ अलग ही हटके जाना है ग्रैंड लीग में, मेगा ग्रैंड लीग में, तो आप रितु मोनी को ट्राई कर सकते हैं। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन ऑप्शन है, मार्टिन है, शमीना सुल्ताना है और यहाँ पर निगर सुल्ताना है। सो तीनों ही डिसेंट पिक है, ठीक है। आ, यहाँ पर आ, मार्टिन की बात करें, लास्ट मैच में बैटिंग अच्छी करके आ रही है, लेकिन काफ़ी नीचे बैटिंग करती है। सो आप इन्हें बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं क्योंकि आपको विकेट कीपिंग के भी डिसेंट पॉइंट दे देंगी। यहाँ पर शमीना सुल्ताना है जो ओपन भी कर रही है प्लस विकेट कीपिंग कर रही है। यहाँ पर निगर सुल्ताना है जो टीम की कैप्टन है, लेकिन अच्छी बैटर है, लेकिन खेलती नीचे है। सो मैंने यहाँ पर अभी के लिए यहाँ पर ओपनर को प्लस विकेट कीपर को प्रेफरेंस दी है। सो यहाँ मैं शमीना के साथ गया हूं। बैटिंग सेक्शन में बात करते हैं, सो दो प्लेयर जो आपकी टीम में होने चाहिए वो है वेट और यहाँ पर बेट, सूजी बेट्स, मैं दोनों के साथ यहाँ पर गया हूं। यहाँ पर अख्तर हैं जिन्होंने पिछले मैच में अच्छी पारी खेली थी, वार्म अप मैच में भी अच्छे टच में नजर आई थी। और यहाँ पर हक हैं जो टीम के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं और एक्सपीरियंस खिलाड़ी है। लास्ट मैच में रनआउट जरूर हुई थी लेकिन अच्छी बैटर हैं। यहाँ पर ग्रीन है, खातून है और हॉलीडे हैं, इनको आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा सजेस्ट करूंगा। स्मॉल लीग में आपने इन तीन में से ही कंसीडर, चार में से कंसीडर कर सकते हैं। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। सो ऑलराउंडर सेक्शन में जो दो खिलाड़ी आपके पास होनी ही होनी चाहिए और सबके पास होंगी वो है डिवाइन और एमिलिया कर, कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहने वाली है। यहाँ पर तहुहू के साथ भी मैं गया हूँ क्योंकि विकेट टेकिंग बॉलर है, प्लस आपको बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकती हैं।
तो अब यहाँ पर ना ये जो चॉइस है काफ़ी हद तक ये चॉइस आपका मैच डिसाइड कर सकती है कि आप किसको पिक करते हो। सो ये आपको समझना ज़रूरी है। यहाँ पर अहमद हैं जो आपको बैटिंग करके देंगी और सात आठ छः से सात ओवर प्लस फील्डिंग अच्छी करके दे देंगी। यहाँ पर रितु मोनी है जो आपको दस ओवर पूरे करके देंगी, प्लस आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे देती हैं। खातून है जो एक्सपीरियंस काफ़ी खिलाड़ी हैं, इन्हें एज अ बॉलर ही कंसीडर करना, बैटिंग ज़्यादा नहीं करती हैं, मतलब करेंगी लेकिन उतनी अच्छी बैटिंग इनकी नहीं है। सो खातून है जो अपने ओवर पूरे करती हैं। सो इन तीनों में से आपने किसी एक को पिक करना है, चाहो तो आप दो को भी पिक कर सकते हो, लेकिन फिर आप किसी भी न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर को ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की ज़रूर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने अभी के लिए रितु मोनी के साथ जा रहा हूँ, आप यहाँ पर अहमद के साथ भी जा सकते हैं। काफ़ी लोग अहमद लेने वाले हैं क्योंकि लास्ट मैच में अच्छा किया था, लेकिन रितु मोनी लगातार अच्छा कर रही हैं और लास्ट मैच में भी ऑलमोस्ट सौ पॉइंट देकर आ रही हैं। सो मैं रितु मोनी के साथ यहाँ पर जा रहा हूँ। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में। सो बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर जेस कर के साथ में जा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने आलम को लिया है। अब यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, एक तो बैटिंग से और एक बॉलिंग से। सो बैटिंग में आप यहाँ पर अख्तर ले सकते हैं। यहाँ पर अब हक के भी पॉइंट बच रहे हैं, सो मैंने यहाँ पर हक को प्रेफरेंस दी है, एक्सपीरियंस को ज़्यादा मैंने प्रेफरेंस दी है। अब एक बॉलर बच रहा है जो हमें लेना है। यहाँ पर आप इस्लाम को ले सकते हैं, विकेट निकाल के आ रही है लास्ट मैच में, है ना। रोफ को ले सकते हैं, यहाँ पर जोनस और अख्तर जो है आप इन्हें ग्रैंड लीग में कंसीडर कर सकते हैं। अगर यहाँ पर जेनसन, रोजी मायर, ठीक है, ये खेल जाती हैं, तो आपने इनको ज़्यादा प्रेफरेंस देनी है। मैंने अभी के लिए यहाँ पर हैना रोफ के साथ गया हूँ, आप इस्लाम के साथ भी जा सकते हैं। सो ये स्मॉल लीग की टीम बन रही है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो बेस्ट ऑप्शन रहेंगे डिवाइन और एमिलिया कर। मैंने एमिलिया कर को कैप्टन बनाया और डिवाइन को मैंने वाइस कैप्टन किया है। आप अपोजिट भी कर सकते हैं। कुछ अलग ट्राई करना चाहते हैं तो सूजी बेट और तहूहू के साथ भी जा सकते हैं। सो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जुड़ना बहुत ज़रूरी है। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। उससे पहले मैं आपको Fan2play ऐप की टीम दिखा देता हूं। तो यहाँ पर Fan2play ऐप में कोई क्रेडिट का इशू नहीं आता है और आप यहाँ पांच ऑलराउंडर भी ले सकते हैं, सिर्फ दो बैट्समैन के साथ खेल सकते हैं। सो मैंने वही किया है। यहाँ पर मैंने क्या किया है, रुमाना अहमद को ले लिया है मैंने यहाँ पर हक की जगह। सो ये मेरी एक टीम बन जाती है, कैप्टन वाइस कैप्टन सेम रहेंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है और FORTUNE इसका रेफर कोड है, सो उसके थ्रू आप डाउनलोड कर लेना। बात कर लेते हैं यहाँ पर ग्रैंड लीग टीम्स की। So grand league team number one मैंने ये क्रिएट करी है, जिसमें एमिलिया कर को ही मैंने कैप्टन रखा है, लेकिन वाइस कैप्टन जो है मैंने सूजी बेट और यहाँ पर निगर सुल्ताना जो बहुत ही लीस्ट सेलेक्टेड विकेट कीपर है उनके साथ मैं गया हूँ। बाकी कोई खास यहाँ पर हैना रोफ की जगह मैंने इस्लाम को रख लिया है। ठीक है, अब बात करते हैं टीम टू की। ये आउट एंड आउट जो है न्यूजीलैंड के फेवर में टीम बनाई है और ये टीम आपने तब लगानी है अगर न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग कर रही है तो। ठीक है, अगर बॉलिंग करती है तो ये टीम ज़्यादा बैटर है, अगर बैटिंग करती है सो आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं। इसमें आउट एंड आउट बनाई है कि यानी कि सारे बॉलर्स विकेट लेंगे और जेस्कर और इन तहु को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है और यहाँ पर ओपन ओपनर को टॉप थ्री ही रखा है, सेटरवेट को ड्रॉप करके चला हूँ। तो ये जो टीम है आप इस टीम से भी जा सकते हैं, आप इसमें एक दो एक से दो चेंजेस कर सकते हैं और आप मल्टीपल टीम्स भी लगा सकते हैं। आप क्या कर सकते हैं कि किसी एक खिलाड़ी को, यूजुअली जो वुमेन्स मैच होते हैं उसमें गिने चुने ही प्लेयर होते हैं कैप्टन परफॉर्मेंस देने वाले, सो आप किसी एक प्लेयर को ही मल्टीपल टीम्स में कैप्टन कर सकते हैं। जैसे एमिलिया कर होगी, डिवाइन होगी, सूजी बेट होगी, इनमें से आप कैप्टन करके एक ही प्लेयर को मल्टीपल टीम्स में लगा सकते हैं और प्लेयर को रोटेट कर सकते हैं। सो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। आप फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best captain vice captain choice कौन सी होने वाली है और जुड़ जाओ हमारे साथ Fantasy Fortune Telegram Channel पर। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। Thank you guys.